एएरपोर्ट का उद्गाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है आपको सीधे दिखाते हैं तस्वीरे वहां से इनसे जारखन के आधुनिक कनेक्टिविटी, उर्जा, स्वास, आस्था और परियटन को बहुत अधिक बल मिलने वाला है हम सभी ने देवघर एरपोर्ट को और देवघर एम्स इसका सपना लंबे समय से देखा है ये सपना भी अब साकार हो रहा है साथियों इन प्रोजेक्ट से जारखन के लाखों लोगों का जीवन तो आसान होगा ही व्यापार, कारोबार के लिए, टूरिजम के लिए, रोजगार, स्वरोजगार के लिए भी अनेक नए आउसर बनेंगे विकास के इन सभी परियोजनाओं के लिए, मैं सभी जारखन वासियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, अनेक अनेक सुबकामनाई देता हूँ यह जो प्रोजेक्ट्स हैं, यह जारखन में भले सुरू हो रहे हैं, लेकिन इन से जारखन के अलावा, बिहार और पस्टिम मंगाल के भी, अनेक शेत्रों से सीधा लाब होगा याने परियोजनाएं, पुर्वी भारत के विकास को भी गति देगी, साथ क्यों, राज्यों के विकास से राष्ट का विकास देश, पिछले आठ वर्सों से इसी सोच के साथ काम कर रहा है पिछले आठ वर्सों में, हाइवेज, रेलवेज, एरवेज, बॉटरवेज, हर प्रकार से जार्खन को कनेक करने के प्रयास में भी यही सोच, यही भावना सर्वो परी है आज, जिन तेरा हाइवेज प्रोजेस का लोकारपन और सिलान्यास हुआ है उनसे जार्खन की बिहार और प्रस्टिम मंगार के साथ साथ बाकी देश के साथ भी कनेक्टिविटी मजबूत होगी मिर्जा चोटी से फरका के बीच जो फोरलेन हाइवेज बन रहा है उससे पूरा सम्ताल प्रगना को आधुनिक सुभीदा मिलने वाली है राची जमसेदपूर हाइवे से अब राजदानी और इंडर्स्टियल सीटी के बीच यात्रा का समाई और ट्रास्पर्ट के खर्च दोनों में बहुत कमी आएगी पलामा गूंला सेक्शन से 36 गड़ तक वहाँ पहुँच बहतर होगी पारादिप पोर्ट और हल्दिया से पेट्रोलियम पदार्थों को जारखन लाना भी और आसान हो जाएगा सस्ता हो जाएगा रेल नेट्वर्क में भी जो आज विस्तार हुआ है उससे पूरे ख्षेत्र में नई ट्रेनों के लिए रास्ते खुले हैं रेल ट्रांस्पोर्ट और तेज होने का मार्क बना है इन सभी सुभीदाओं का सकारात्मक असर जारखन के आउद्योगिक विकास पर पड़ेगा